अश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तो जो आज का वीडियो होने वाले वो खास कर उन लोग के लिए खास होने वाला है जिनके पास 4GB RAM है और 500GB ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रेंज वाला प्रोसेसर है तो बैल ग विजिट करो एपनी गेम को इंस्टाल करो दूसरी बात कि अभी देख आपने हमें इंस्टागराम एंट्रेग्राम चैनल को जोईन नहीं कि तो भाई घर ख्या रहे हो जाके जोईन कर लो भाई तो बीना टाइम वेस्ट किये चली वीडियो को स्टार्ट करते है जो अबर इस गेम को बोल सकते हैं कि यह बैटल फिल्ट री का पुरा सीक्वेंस है जो कि 2011 को रिलीज किया गया था बैटल फिल्ट फॉर को रिलीज किया गया था ऑक्टूबर 2013 को और वेल गई सभी प्लैटफॉर्म के लिए उपलब दे प्लेश्टेशन 4 एक्सबॉक्स और आपकी PC के लिए पिशन्स कंप्लीट करना रहता है एंड बैसिकली इस गेम को मेरको सबसे अच्छा बात यह लगता है कि पूरा ओपेंड वर्ल्ड गेम आपको पूरा ओपेंड वर्ल्ड व्यूंग अंगन मिलता है अड अलग अलग सिटी में आप यहां पर अपना मिशन्स को कंप बात करें की तो भाई इसका जो सेस्टम रिकवारमेंट है हो आपके 4GB राम में आराम से चल जाएक तो यहां पर वे बैटली फिल्ड फॉर का है वह मिनिमां सिस्टम रेक्वारमेंट आपको यहां पर मता दना चाहता ह sensor की बात करतों ko तूब उम्हें पान्स पाराम से चल मुद्ली खेल सकते हो एंड गेम का पूरा एक्सपरीश ले सकते हो जल गैस बढ़ते हैं हमारे सेकंड गेम के ऊपर तो केसे हमारे जो सकेंड गेम निकल के आता है उसका नमें फार क्राइध री थ्री जो है दोस्तों वह एक फर्स फर्शन शूटिंग वीडियो गया में जी रूक आइलेंड जाता है अपने फिरंश चार विकेशन मनाने और उसके भाई जो रैली रहता है उसको पाइलेट लाइसनस मिलने खुशी में वो पाटी मनाते रहता है तो होता क्या है दोस्तों कि वो पाटी मनाते मनाते स्काइड़िंग करता है जैसे वास के कबजे से छोड़ा के जैसे जैसे वहां से निकलता है यहां पर यहां पर में स्टोरी स्टार्ट होता है यहां पर अब जैसन वास के जो भी बेस रहते हैं अब वास को माना रहता है तो इस हसाब से जैसन one by one VAS की जीएतने भी base रहते हैं उन सभी को खतम करता है लाशने वास को मार देता है तो बिसिकली एक storyline mission game है दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको पुड़ा open world का view देखने को मिल जाता है और साथी साथ कर जो graphics quality बाइब वो कता ही O.P. है एंड जो फार क्राई 3 का जो सिस्टम रिक्वारमेंट वो भी कुछ ज्यादा नहीं है तो बेसिकली उस्तो हो जो जो फार क्राई का जो मिनिमम सिस्टम रिक्वारमेंट है जिसमें कि आप इस गेम को स्मूधली खेल सकते हो वह यहां पर रिविल कर जाता हूं राम की बात करते हैं इंटल को तुडियो में राम से चल जाएगा सब्सक्राइब तो अगर आपको इस गेम को भी अगर अपको स्टॉल करना तो पान के मेरे वेबसाइट पर जाए वहां से आपको स्टॉल कर सकते तो वैल गाईस बढ़ते हमारे थर्ड गेम के जाता है उसका नाम है वास्टॉक एंड वास्टॉक के बारे में आप मेरे से जादा अच्छे तरीकस जानते तो फिर भी यहां पर में थोड़ा एक्स्प्लेइन कर देना चाहता हूं वास्टॉक जो हमारा गेम है वह एक एक्शिन एडवेंचर और साथी साथ ओपन वर्ड वीडियो गेम है जिसे टेवलप एंड पब्लिश किया गया यूवी सॉफ्ट के द्वारा और बिसिकली इस गेम में आपको बिसिकली फिला हैकिंग स्किल आपको यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर आपको मिशन कंपलीट करने रहता है एंड जो हमारा गेम का जो मै प्राइवेट कंपनी उसे डेवलप कर से सभी चीज कंट्रोल होती है कि कौन आदमी कहां पर है और पूरे CCTV कामरा पर पूरा सिटी इस ओयस से कंट्रोल होता है और बैसिकली जो कंपनी रहती है वो इस जितने भी डीटेल से रहती है वो दूसरी कंपनी को सेल आउट कर देत पर दिखाया रहे है कि आपका जितना भी डीटेल से वो सभी प्राइवेट नहीं है तो यहां पर हमारा प्रोटेगोनिस्ट रहता है उस आडम प्रियस रहता है वो हाइली इसके लिए ग्रेट हैट है कि शहर के किसी भी इलेक्रोनिक डिवाइस को वो हैट कर सकते है तो बे विदर विदर सिटी को एक्सप्लोर कर सकते हो घूम फिर सकते हो मतलब पूरा आपको ओपन वर्ल्ड शिटी का यहां पर पूरा एक्सप्रियस दिखने को मिलने वाला है जो मिनिमम सिस्टम रिक्वारमेंट है वह मैं बता दू राम की बात कर तो मिनिमम 4GB होना चाहिए ग् इस गेम को भी अगर आपको इस्टॉल करना तो भाही बोलने का क्या बात है कूट पान के मेरे वेबसाइट पर जाओ एंड वेबसाइट कलेंगा आपको दिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो जल्दी जा कि इस गेम को स्टॉल कर लो एंड वाल कैस बढ़ते हमारे 4th गेम के पर गेम निकल के आता है उसका नाम है GTA 5 आया है GTA 5 के फैन है तो प्लीज एक लाइक और एक शेयर करके जरूर जाना तो यहां पर में GTA 5 के बारे में थ़ड़ा आपको एक्स्प्लें कर देना चाहता हूं वैसे एक्स्प्लें करने का जरूरत नी आप मेरे से जाधा जानती हो बट फिर भी मैं थोड़ा एक्स्प्लें कर देना चाहता हूं दोस्तों GTA 5 एक आक्शन एडवेंचर ओपेंड वर्ल्ड वीडियो गेम है जिसे डबलप एंड पब्लिश किया गया है रॉक स्टार गेम्स के दुवारा इस गेम को रिलीस किया गया था दोस्तों 17 मतलब आप इस गेम को लो-ेंट पीजी में भी खेल सकते हो एंड अपने पीची में भी खेल सकते हो आपने ही अन्पीच इस गेम को दो सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो भी कुछ जादा निया तो एक्यां यह बट प्लैटफोर्म के लिए उपलब दे आप इसे प्लेसेशन सब्सक्राइब करने के लिए इस बढ़ते हैं हमारे फिफ्ट गेम की उपर उमारा फिफ्ट गेम निकल के आता है उसका नहीं मैक्स पैन तू नहीं खेला है तो भाई आप पहले उन गेम को खेलो तब जाके मैक्स पैन थ्री में आओ तो यहाँ पर मैक्स पैन तुरी आपके लिए ही पना है भाई जी तो यहाँ पर मैक्स पैन थ्री आपका एक थर्ड परचन शूटिंग वीडियो में जिसे डवलप किया गया हमारे चाहिते यहाँ पर देखने को मिल जाता है मतलब इस गेम का जो ग्राफिक्स क्वालिटी वो भी काफी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल जाता है इस गेम की सिस्टम रिक्वार्मिट की बात कर लें तो गाई इस गेम करें मिनिममम सिस्टम रिक्वार्मिट है वह यहाँ पर में रिविल कर देना चाहता हूं रैम की बात करें तो मिनिममम 3GB होना चाहिए ग्राफिक काड्स की बात करें तो यहाँ पर आपके पास 500 बारें भी ग्राफिक काड्स होना चाहिए आपके PCI लैप्टॉप पे और प्रोसेसर की बात करें इंटल को टूट में अराम से चल जाएगा बात करें तो बहुत मिनिममम 30GB के आज सपास खाल याखना इस गेम को स्टॉट करने के लिए तो अगर आपको इस गेम को इस गेम को इस गेम के उपर जो मारा सिंट्स गेम क्या आता है उसका नाम है Call of Duty Black Ops 2 अगर आपने Call of Duty Black Ops 1 को नहीं कहला है तो भाहिए आपको Storyline समझ में नहीं आएगा तो इसलिए Call of Duty Black Ops 1 को जरू से पहले खेलना तब जाके Call of Duty Black Ops 2 को आप इंस्टाल करना तो यहां पर मैं Call of Duty Black Ops 2 के बार में थोड़ा पता देना चाहता हूँ दोस्तों Call of Duty Black Ops 2 एक फर्स पर्शन शूटिंग वीडियो में जिससे डेवलप किया गया ट्राइच के दवारा एंड इससे पब्लिश किया गया एक्टिविजन के दवारा एंड यह अल्मोस्ट सभी प्लैटफॉर्म के लिए सब्सक्राइच के लिए इस गेम को रिलीज किया गया गया था ट्वल्फ नॉमबर 2012 को एक मिशन स्टोरी लाइन मिशन टाइप का गेम है दोस्तों यहां पर आपको मिशन कंप्लीट करना रहता है और इस गेम की मोड की बात कर तो यहां पर आपको दो मोड मिलते है एक सिंगल प्ले एक मल्टी प्ले तो इस गेम में आपको पुड़ा ओपन वल्ड व्यू मिलता है आप ओपन वल्ड का यहां पर एक्सपरेंस का लुफ्ट उठा सकते हो गेम का जो मिनिमम सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो यहां पर मैं रिविल घर देना चाहता हूं तो आप अच्छा एक्सपरेंस लेना चाहते हो तो फोर जीब राम मिनिममम आपकी PCI लाप्टॉप पे होना चाहिए राम की बात कर तो मिनिमम पांस उबारा में नीड है और प्रसेसर की बात कर तो कोड टूडियो में आम से चल जाएगा पेस की बात कर तो मिनिमम आप 12GB क सबस्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहिए तो प्लीज मेरे वेबसाइट पूद फान के जाए अपने गेम को इस बढ़ते हैं हमारे सेवंध गेम के उपकर तॉम राइडर 2013 टॉम राइडर 2013 की बात करें तो ए यहां पर आपको देखने को मिलता है यहां पर को मिशन को कम्पलीट करना जाता है यहां पर सबस्टेशी बात यह लगती है कि इस गेम में आप अपन वर्ल्ड व्यू का experience देखने को मिल जाता है साथ साथ गेम को रिलीस किया गया ता आप्छ मार्ट 2013 को अड़ गेम की बात ऑफ्र डिष्साले के लिए क्यूंत करें तो कूट फान के मेरे वेबसाइट पे जाओ और अपने गेम को इसपेस की बादक लेगे पड़ायगologist उसका नाम है Batman Arkham Origin एन दोस्तो Batman Arkham Origin एक action adventure वीडियो गेम है जो कि साथी साथ आपको इसमें Open World का भी experience देहने को मिल जाता है Batman Arkham Origin को डेवलप किया गया था WB Games के द्वारा और इसे पब्लिश किया गया है Warner Bros. के द्वारा Season Game को रिलीज किया गया था October 25, 2013 साथी साथ गेम मोड की बात करते हैं उसमें आपको सिंगल प्लेयर साथी साथ मुल्टि प्लेयर भी मिल जाता है और अल्मोस्ट इस सभी प्लैटफॉर्म के लिए आपके उपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सकते हैं Xbox में खेल सकते हैं इसे आप अच्छा एक्परेंस स्मूदी खेलना चाहते हैं तो मिनमुम आपकी पास 4GB RAM होना चाहिए तो यहां पर जो रिकमांडेट सिस्टम रिकमांडेट सिस्टम रिकमांडेट में लग जाता है वह यहां पर में रिवील कर देना चाहता है और RAM की बात करें तो निममुम 4GB होना चाहिए प्रोसेसर की बात करें तो Intel Core 2 वह जाएगा ग्राफिक काट की बात करें तो पान सो बारा में नीड है आपका एक एक आक्षिन एडवेंशर वीडियो गेम है जिसे डवलाब एंड पब्लिश किया गया Ubisoft के द्वारा और साथी साथ इस गेम को रिलीस किया गया था इस गेम को रिलीस किया गया था 29 अक्टूबर 2013 को और सभी प्लैटफोर्म के लिए फ्लॉब देश आप इसे PlayStation 3, Xbox और आपके PC के लिए भी खेल सकते हो साथी साथ इस गेम के बारे में थोड़ा मैं एक्स्प्रेइन कर देना चाहता हूँ दोस्तो एक स्टोरी लाइन मिशन गेम मिलता है यहाँ पर आपको मिशन कंप्लीट करना रहते हैं साथी साथ यहां का जो मैप है वह टोटली ओपन वर्ड है आप मैप को पूरा एक्स्प्लोर कर सकते हो साथी साथ यहां पर आपको अलग अलग टाइप के हाँ दूस्तों पुरा ओपन वर्ल्ड बेस थे इसका जो ग्राफिक्स है गेम का वह काफी ओपी है इस गेम का system requirement ही वो यहां पर में reveal कर देना चाहता हूं सबैंक इसका isme कar minimum system requirement ही यहां पर में reveal कर देना चाहता हूं रेम की बात करेश तो minimum 4GB होना चाहिए ग्राफिक-काट की बात करेश गेश चाहिच हरें प्रोसेसर की बात करें तो इंटल का i3 का प्रोसेसर आपके PC या लाप टॉप पे होना चाहिए, स्पेस की बात करें तो 30GB की आसपा स्पेस खाली रखना इस गेम को खेलने के लिए, तो इस गेम को भी अगर आपको इंस्टॉल करना है, तो भाई कूद फान के जल्दी से मेरे वेबसाइट पे जाओ और इस गेम को इंस्टॉल कर लो तो इस बढ़ते हैं हमारे आखरी के